राधे राधे, जय श्री कृष्णा। जय हो श्री कृष्ण भगवान की जय, जय हो राधा रानी की जय। आइए आज हम माघ मास में सुनी जाने वाली सभी वारों की कथाएं एक साथ सुनेंगे। अगर आप माघ मास का स्नान कर रहे हैं तो आपको माघ मास के सभी वारों की कथा भी सुननी चाहिए, जैसे सोमवार को महादेव जी की, मंगलवार को हनुमान जी की, बुधवार को गणेश जी की, गुरुवार को बृहस्पति भगवान की, शुक्रवार को शुक्र देवता की, शनिवार को शनि देवता की और रविवार को सूर्य नारायण भगवान की कथा सुननी चाहिए। इससे संपूर्ण माघ मास के स्नान का फल प्राप्त हो जाता है। अगर आपको ये कहानियाँ अच्छी लगे तो इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन्हें भी माघ मास के संपूर्ण वारों की कहानी सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त हो। कहानी सुनने से पहले आपसे एक करुण रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद। माघ मास के सोमवार की महादेव जी की कहानी इस तरह है। एक बार एक गांव में एक बुजुर्ग ब्राह्मण दंपति अपने नौजवान लड़के के साथ रहते थे। ब्राह्मण दंपति भगवान महादेव के परम भक्त थे। उन्हें औलाद सुख भी भगवान महादेव के वरदान से ही प्राप्त हुआ था, इसलिए उन्होंने अपने पुत्र का नाम भोला शंकर रखा था। भोला शंकर रोज राजा की बेटी को महादेव जी की सत्य कथाएं और महात्म्य सुनाने जाया करता था, तो बदले में राजा से उसे आटा, दाल, चावल, घी, गुड़, तेल मिलता था। उसी से उनका गुजर बसर चलता था। तब एक बार ब्राह्मण दंपति ने सोचा कि ऐसे हमारे बाद हमारे पुत्र का गुजर बसर कैसे चलेगा, कौन हमारे पुत्र को लड़की देगा, कैसे हम अपने बेटे का विवाह देख पाएंगे, कब पुत्र का विवाह होगा और कब हम पोते पोतियों का मुंह देख पाएंगे। तब जब माघ का महीना लगने वाला था तो ब्राह्मण दंपति ने माघ मास का स्नान किया और सोमवार का व्रत किया और उन्होंने अपने पुत्र से भी माघ मास का स्नान करवाया और सोमवार का व्रत करवाया। ब्राह्मण दंपति ने भगवान महादेव से विनती करी कि हे भगवान, मैंने पूरी उम्र आपकी पूजा करी, मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, बस मैं अपने बेटे का घर बसा हुआ देखना चाहता हूँ। इसे एक अच्छी नौकरी मिल जाए और एक अच्छी सुसंस्कृत लड़की से इसका विवाह हो जाए। हे प्रभु, आप मेरे माघ मास के स्नान और सोमवार के व्रत का फल मेरे पुत्र को दे दीजिए।
ब्राह्मण की करुण विनती से महादेव और पार्वती जी का हृदय पिघल गया। तब महादेव और पार्वती जी ने एक ग्वाला और ग्वालिन का वेश बनाया और ब्राह्मण के घर पहुंच गए। ब्राह्मण के घर पहुंचकर उन्होंने ब्राह्मण देवता से कहा कि हे ब्राह्मण, हम मुसाफिर हैं, काम और भोजन की तलाश में दूसरे देश से इस देश में आए हैं। हमें कुछ दिन के लिए आपके घर क्या आसरा मिल जाएगा? ब्राह्मण दंपति ने हामी भर दी, लेकिन ब्राह्मण का बेटा भोला शंकर अपने माता पिता से बोला, पिताजी मुझे तो तीन जनों जितना ही आटा दाल राजा के यहाँ से मिलता है, हम इन्हें क्या खिलाएंगे पिलाएंगे। तब ग्वाले वेश में महादेव जी बोले कि पुत्र तुम चिंता मत करो, आज तुम्हें राजा के यहाँ से ज़्यादा भिक्षा मिलेगी। भोला शंकर आश्चर्य में पड़ गया कि यह ग्वाला इतने विश्वास के साथ कैसे बोल रहा है, और सच में हुआ भी वही। उस दिन राजा के यहाँ से भोला शंकर को ज़्यादा आटा, दाल, घी, चावल और गुड़ मिला। तब शाम को ग्वालन वेश में माता पार्वती जी ने पूरी रसोई बनाई। सबने मिल बैठकर भोजन खाया। भोजन इतना स्वादिष्ट बना था कि ब्राह्मण दंपति और भोला शंकर बार बार एक ही बात बोल रहे थे कि ऐसा स्वादिष्ट भोजन तो हमने आज से पहले कभी नहीं खाया। ब्राह्मणी ने तो ग्वालन को यहाँ तक कह दिया कि बेटी तुम तो साक्षात अन्नपूर्णा हो, और खाना स्वादिष्ट बनता भी क्यों नहीं, क्योंकि भोजन बनाने वाली स्वयं माता अन्नपूर्णा ही तो थी। खाना खा लेने के बाद सब बातें करने लगे। बातों ही बातों में ब्राह्मण ने ग्वाले वेश में महादेव जी से कहा कि मुझे अपने बेटे भोला शंकर की बहुत चिंता है, कैसे इसका घर बसेगा, कौन इसे अपनी लड़की देगा। तब ग्वाले वेश में शंकर भगवान ब्राह्मण से बोले कि हे ब्राह्मण देवता, आप चिंता मत कीजिए, जिसके ऊपर महादेव जी की कृपा हो जाए उसके सभी कार्य सिद्ध हो जाते हैं। तुम तो महादेव जी के परम भक्त हो, फिर तुम क्यों चिंता करते हो। उस दिन ग्वाले ने ब्राह्मण के पुत्र को एकांत में ले जाकर कहा कि पुत्र, तुम कल राजा की बेटी को वही कथा सुनाना जो मैं तुम्हें सुनाऊं। उसके बाद ग्वाले वेश में महादेव जी ने भोला शंकर को एक कथा सुनाई। दूसरे दिन भोला शंकर ने राजा की पुत्री को ग्वाले वाली कथा सुना दी। उस कथा को सुनते ही राजकुमारी उसी समय अपने माता पिता के पास गई और बोली कि पिताजी, आज इस ब्राह्मण के पुत्र ने महादेव जी की ऐसी कथा सुनाई है जिसे केवल देवताओं ने ही सुनी है। पिताजी, आप इस ब्राह्मण से पता कीजिए कि इसे यह कथा किसने सुनाई। तब राजा रानी ने ब्राह्मण पुत्र को महल में बुलाया और सच्चाई पूछी। तब ब्राह्मण पुत्र ने कहा कि मेरे घर में एक ग्वाला और ग्वालन आए हुए हैं, मुझे तो उस ग्वाले ने ही यह कथा सुनाई थी।
राजा रानी और राजकुमारी उसी समय रथ में बैठकर ब्राह्मण पुत्र को साथ लेकर ब्राह्मण के घर आ गए। तब राजा रानी व ब्राह्मण दंपति व भोला शंकर को तो ग्वाला और ग्वालन दिखाई दे रहे थे, लेकिन राजकुमारी को साक्षात महादेव और पार्वती जी दिखाई दे रहे थे। राजकुमारी महादेव और पार्वती जी के चरणों में गिर पड़ी। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि राजकुमारी ने जब से होश संभाला तभी से वह महादेव जी की कथाओं और महात्म्य को बड़ी ही श्रद्धा और सच्ची लगन से सुनती थी, जबकि भोला शंकर जो कथा राजकुमारी को सुनाता था वह मात्र बदले में दक्षिणा मिलेगी यह सोचकर सुनाता था। इसलिए महादेव और पार्वती जी के दर्शन केवल राजकुमारी को ही हो रहे थे। राजकुमारी ने महादेव और पार्वती जी से प्रार्थना करी कि हे देव, आप मेरे माता पिता को भी दर्शन दीजिए, साथ में भोला शंकर और उसके माता पिता को भी दीजिए, क्योंकि आज मुझे उनकी वजह से ही आपके दर्शन हुए हैं। तभी साक्षात महादेव और पार्वती जी सबको दिखाई देने लगे। तभी ब्राह्मण दंपति महादेव जी के चरणों में गिर पड़े और पूछने लगे कि हे प्रभु, मेरी पूजा पाठ में क्या त्रुटि रह गई जिससे मैं आपको नहीं पहचान पाया। तब महादेव जी बोले कि हे पुत्र, पूर्व जन्म के तुम्हारे प्रारब्ध और पाप दोष के कारण ही मैं तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा था। तब ब्राह्मण ने महादेव जी से पूछा कि हे प्रभु, कृपया करके आप मेरे पूर्व जन्म के पाप दोषों को बताइए, मैं सुनना चाहता हूँ। तब महादेव जी ने ब्राह्मण से कहा कि हे ब्राह्मण, पूर्व जन्म में तुम और तुम्हारी पत्नी बहुत बड़े अमीर साहूकार थे। तुम्हारे पास धन दौलत की कोई कमी नहीं थी, लेकिन फिर भी तुमने ज्येष्ठ मास के महीने में कभी किसी प्यासे को जल नहीं पिलाया। नहीं तुम दोनों ने गरीबों और जरूरतमंदों व योग्य ब्राह्मणों को अन्न दान ही किया, इसीलिए तुम्हें इसका दोष लगा है। जो मनुष्य भगवान विष्णु के प्रिय मांस का सेवन नहीं करता, ज्येष्ठ मास में जल, अन्न, जूता, छाता, खड़ाऊ, छतरी, ऋतुफल, ककड़ी, आम, तरबूज, खरबूजा, शरबत का दान नहीं करता, उन्हें अगले जन्म में दुख उठाना ही पड़ता है। हे ब्राह्मण, तुम दोनों पति पत्नी पूर्व जन्म में भी मेरी खूब सेवा पूजा करते थे, सभी तरह के व्रत उपवास करते थे, इसीलिए इस जन्म में तुम दोनों की मुझमें भक्ति और प्रीति रही। यही कारण है कि आज मैं तुम्हारे कष्टों को दूर करने के लिए तुम्हारे घर पर आया हूँ। पूर्व जन्म के दोष को सुनने के बाद ब्राह्मण दंपति ने भगवान से इसका उपाय पूछा तो भगवान ने कहा कि हे ब्राह्मण, हे ब्राह्मण, तुम मेरे साथ विष्णु भगवान का पूजन किया करो।
हर एकादशी का उपवास किया करो, माघ मास का स्नान किया करो, तुम्हारे सारी दरिद्रता दूर हो जाएगी। उसके बाद राजकुमारी ने महादेव भगवान से अनुरोध किया कि हे प्रभु, जो कथा आपने भोला शंकर को सुनाई थी वही कथा अब मैं आपके मुखारबिंद से सुनना चाहती हूँ। कृपया करके आप मुझे वही कथा सुनाइए। वह कथा इस प्रकार थी। जो कथा भगवान महादेव ने एक दिन पहले भोला शंकर को सुनाई थी और भोला शंकर ने वही कथा राजकुमारी को सुनाई थी, वह कथा इस तरह थी। आइए हम भी वह कथा सुनते हैं। एक बार देवों के देव महादेव जी से माता पार्वती जी ने पूछा कि हे प्रभु, प्रेम क्या होता है, इसका क्या रहस्य है, क्या भविष्य है? हे देवता, कृपा करके मुझे बताइए। तब महादेव जी पार्वती जी से बोले कि हे पार्वती, यह तुम पूछ रही हो कि प्रेम क्या है? सच तो यही है कि प्रेम को तुम्ही ने मेरे अंदर जगाया है, तुमसे ही प्रेम की मुझे अनुभूतियां हुई हैं। हे पार्वती, तुम्हारे प्रश्न में ही उत्तर छिपा है। सती के रूप में जब तुम प्राण त्याग कर चली गई थी, तब मेरा जीवन, मेरा संसार, मेरा दायित्व सब निरर्थक और निराधार हो गया था। मेरे नेत्रों से अविचल धारा बहती रहती थी, उसमें पूरा ब्रह्मांड डूबने लगा। तब महादेव बोले कि अपने से दूर करके तुमने मुझे मुझसे भी दूर कर दिया था। हे पार्वती, यही प्रेम है। तुम्हारे बिना मेरे अंदर अधूरेपन से इस सृष्टि का अपूर्ण होना यही प्रेम है। तुम्हारे मेरे साथ पुनः मिलन कराने के लिए पूरे ब्रह्मांड का और देवताओं का प्रयास करना यही प्रेम है। हे पार्वती, जब तुम अन्नपूर्णा के रूप में मेरी क्षुधा शांत करती हो, यही प्रेम है। जब तुम कामाख्या रूप में मेरी कामना करती हो, यही प्रेम है। जब तुम्हारे सौम्य, सहज और गोरी रूप में तुम पर मैं अपना अधिकार जमाता हूँ, यही प्रेम है। और तुम मुझे मान्यता देती हो और तुम मुझे विश्वास दिलाती हो कि सिवाय मेरे इस संसार में तुम्हें और कोई स्वीकार नहीं, यही प्रेम है। जब तुम मुझे चौसर में पराजित करती हो तो भी विजय मेरी ही होती है। जब मैं तुम्हारे मुख पर प्रसन्नता देखता हूँ तब मुझे अपार खुशी मिलती है। तुम्हें सुखी देखकर मुझे जो खुशी मिलती है यही प्रेम है। जब दुर्गा रूप में अपने संरक्षण में मुझे सशक्त बनाया था, वही अनुभूति प्रेम है। जब काली रूप में नृत्य करके मेरे शरीर पर तुमने पांव रखा था तो तुम्हें अपनी गलती का आभास हुआ और जिससे तुम्हारी जीभ बाहर निकल आई थी, वही प्रेम है। सौंदर्य रूप में ललिता बनकर मंगला रूप में चंडिका बनकर जब तुम दर्शन देती हो वही प्रेम है। तुम बार बार अनेक बार शक्तिशाली देवियों के रूप में मुझे और विश्व को दर्शन देती हो। तुम मेरे लिए एक दर्पण के समान हो जिसमें झांक कर मैं खुद को पहचान पाता हूँ। तुम बार बार स्वयं को मेरे प्रतिपादित कर मुझे आभास कराती हो कि मैं ही तुम्हारे योग्य हूँ। हे पार्वती, यही प्रेम है। यह वही अनसुनी कथा है जिसे केवल देवताओं के अलावा और किसी ने नहीं सुनी। भगवान महादेव जी कथा सुनाकर अंतर्ध्यान हो गए। तब राजकुमारी ने भोला शंकर से विवाह कर लिया। राजा ने खूब सारा धन देकर अपनी राजकुमारी को विदा कर दिया और भोला शंकर को अपना सलाहकार मंत्री बना लिया। इस तरह ब्राह्मण दंपति को उन्हें उनके माघ मास के स्नान और व्रत का फल मिला। जय हो भगवान महादेव जी की, जय हो माता पार्वती जी की। मंगलवार की कहानी। एक बार एक गांव में एक बुढ़िया माई अपने बेटे के साथ रहती थी। बुढ़िया माई हनुमान जी की परम भक्त थी। वह रोज एक मोटी रोटी और चूरमे का लड्डू लेकर जाती और हनुमान जी के भोग लगाती और कहती, लाल लंगोटा हाथ में सोटा, लो बालाजी खाओ रोटा, मैं देऊं तुम्हें जवानी में, तुम देना मुझे बुढ़ापे में। इस तरह समय बीतने लगा। देखते ही देखते बेटा बड़ा हो गया और नौकरी करने लगा। तब एक दिन बुढ़िया ने अपने बेटे की शादी कर दी। तब एक दिन बुढ़िया माई ने अपने बेटे की धूमधाम से विवाह तब एक दिन बुढ़िया माई ने अपने बेटे का धूमधाम से विवाह कर दिया। नई बहू घर आई। बेटे के विवाह के बाद भी बुढ़िया माई एक मोटी रोटी और चूरमे का लड्डू हनुमान जी के मंदिर में लेकर जाती रही। कुछ दिनों तक तो बहू ने कुछ नहीं कहा। साल भर बाद बहू से रहा नहीं गया। बहू ने अपनी सास से पूछा कि सासू माँ, यह रोज रोज मोटी रोटी और चूरमे का लड्डू कहाँ लेकर जाते हो? सास ने कहा कि बहू, हनुमान जी के मंदिर में लेकर जाती हूँ। मैं रोज हनुमान जी के भोग लगाने के बाद ही मैं भोजन खाती हूँ। बहू ने सासू माँ से कहा कि सासू माँ, अब इस घर में इस तरह के बेकार के खर्चे मैं नहीं होने दूंगी। आज से आप यह सब कुछ बंद कर दो। बहू की बात सुनकर बुढ़िया माई दुखी हो गई। खाली हाथ मंदिर वह जाना नहीं चाहती थी, तो उसने अन्न जल का त्याग कर दिया। बहू ने इस बात की चिंता नहीं करी। बहू ने सोचा कि एक दो दिन सासू माँ भूखी रहेगी तो अकल ठिकाने आ जाएगी, खुद ब खुद भोजन कर लेगी।
इस तरह बुढ़िया माई सात दिन तक भूखी प्यासी पड़ी रही। ऊपर बैकुंठ में हनुमान जी ने सोचा कि बेचारी बुढ़िया माई मेरे कारण भूखी पड़ी है। तब उसी रात्रि को हनुमान जी मोटी रोटी और चूरमे का लड्डू लेकर बुढ़िया के कमरे में आए और बोले कि बुढ़िया माई क्यों भूखी सो रही है? बुढ़िया ने कहा कि तू कौन है? हनुमान जी ने कहा कि लाल लंगोटा हाथ में सोटा, ले बुढ़िया माई रोटा, तूने मुझे दिया जवानी में, मैं देऊं तुझे बुढ़ापे में। बुढ़िया ने कहा कि हनुमान जी महाराज, आप आज तो मुझे खिला देंगे पर कल कौन खिलाएगा? हनुमान जी बोले कि बुढ़िया माई कल भी मैं खिलाऊंगा, रोज मैं खिलाऊंगा। तब बुढ़िया माई ने उठकर मोटी रोटी और चूरमे का लड्डू खा लिया। धीरे धीरे बुढ़िया माई चूरमा खाकर मोटी होने लगी। उधर बहू ने हनुमान जी के भक्त का अपमान किया तो उसके घर में अन्न देवता रुष्ट हो गए। उसके घर में अन्न धन का टोटा हो गया। बहू ने सोचा कि सासू माँ भूखी प्यासी रहती है, फिर भी मोटी होती जा रही है, मुझे देखना चाहिए। तब एक रात्रि को बहू को सासू के कमरे में से बोलने की आवाज़ें सुनाई दी। बहू चुपचाप सासू माँ के कमरे में दरवाजे के पीछे खड़ी होकर देखने लगी तो उसने देखा कि स्वयं हनुमान जी एक थाली में मोटी रोटी और चूरमे का लड्डू लेकर आए हैं और अपने हाथों से उसकी सासू माँ को खिला रहे हैं। बहू के आश्चर्य की सीमा नहीं रही, उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। जब हनुमान जी बुढ़िया माई को चूरमे का लड्डू खिलाकर चले गए तो बहू सासू माँ के कमरे में गई और उनके पांव पकड़कर बोलने लगी कि सासू माँ मुझे माफ़ कर दो, अब आप रोज मंदिर जाया करो और चूरमे का लड्डू भी लेकर जाया करो, मैं भी आपके साथ चलूँगी। अब मैं भी मंगलवार का व्रत करूँगी और हनुमान जी का पूजन करूँगी। हे हनुमान जी महाराज, जैसे आप बुढ़िया माई पर टूटे वैसे सबके ऊपर टूटना, कहानी कहने वाले के ऊपर, सुनने वाले के ऊपर और हुकारा भरने वाले के ऊपर। गणेश जी की कहानी। एक बार एक गांव में एक बुढ़िया माई अपने बेटा बहू और दो पोतों के साथ रहती थी। बुढ़िया माई गणेश भगवान की परम भक्त थी। रोज सुबह नहा धोकर घंटों गणेश जी की पूजा पाठ किया करती थी, लेकिन उसकी बहू को अपनी सास का रोज रोज पूजा के लिए बैठना पसंद नहीं था। बुढ़िया का बेटा जब काम पर चला जाता तो उसकी बहू बुढ़िया से रोज झगड़ा करती। बहू अपनी सास से कहती कि आप घंटों गणेश भगवान की पूजा पाठ में लगे रहते हो, अपने पोतों का ध्यान नहीं रखते हो।
अगर आप पोतों का ध्यान रख लें तो मैं घर का सारा काम निपटा लूँ, मैं घर का सारा कामकाज भी करूँ और बच्चों की देखभाल भी करूँ। मुझे आपका यह रोज रोज पूजा पाठ करना पसंद नहीं। बुढ़िया माई रोज रोज के कलेश से दुखी हो गई। तब एक दिन बुढ़िया ने अपने मन की बात अपनी सहेली को बताई तो उसकी सहेली बोली कि अरे बहन, यह तो घर घर की कहानी है, हर घर में गार का चूल्हा होता है। मेरी मान तू तो अपनी रोटी पानी लेकर गांव के गणेश भगवान के मंदिर में चली जाया कर, पूरा समय अपना पूजा पाठ में बिताया कर, वहीं चबूतरे पर बैठकर भोजन खा लिया कर, वहीं आराम कर लिया कर और संध्या आरती करके घर आ जाया कर। और बेटा बहू से कह दे कि मैं कीर्तन में जा रही हूँ। बुढ़िया माई को अपनी सहेली का सुझाव अच्छा लगा। वह घर आई और अपने बेटा बहू से बोली कि गांव में कीर्तन चल रहा है, अब मैं रोज कीर्तन में जाया करूंगी, सुबह की रोटी पानी वहीं ले जाऊंगी, वहीं खा लूंगी और शाम की आरती होने के बाद ही घर आऊंगी। तो बेटे ने अपनी माँ से कहा कि माँ, जैसा तुम ठीक समझो तुम वैसा करो। बहू उस समय कुछ नहीं बोल पाई। अब बुढ़िया माई रोज नहा धोकर गांव के गणेश भगवान के मंदिर में चली जाती और शांति से वहां पूजा पाठ करती, वहीं चबूतरे पर दोपहर में आराम कर लेती और शाम को संध्या आरती करके वापस घर आ जाती। बहू पीछे से अपने माता पिता और भाई बहन को बुलाने लगी और उनके लिए हलवा पूड़ी खीर पकौड़ा पकौड़ी खूब मालताल बना करके उन्हें खिलाने लगी। शाम होने से पहले उसके मायके वाले वापस अपने घर चले जाते। गुस्से से भरी बहू अपनी सास को ठंडी बासी रोटी कपड़े में बांधकर देने लगी। बुढ़िया माई कुछ नहीं कहती, वह ठंडी बासी रोटी लेकर गणेश भगवान के मंदिर में चली जाती और गणेश भगवान से कहती कि हे गणेश भगवान, मेरी बहू को सद्बुद्धि दो, मेरे बेटे और पोते खूब तरक्की उन्नति करे, मेरा घर धन धान्य से भरा रहे, मेरे घर पर कोई विपत्ति न आने पावे। तब बैकुंठ में बैठे गणेश भगवान सोचने लगे कि यह बुढ़िया माई मेरी परम भक्त है, मेरी भक्त रोज ठंडी बासी रोटी खाती है और उसकी बहू रोज पीछे से बढ़िया बढ़िया माल बना करके अपने मायके वालों को खिलाती है और खुद भी खाती है। इसकी बहू बड़ी ही चालाक है, लेकिन फिर भी यह बुढ़िया अपनी बहू और बेटे पोतों के लिए ही दुआएं मांगती है, अपने लिए तो इसने कुछ मांगा ही नहीं। इसकी बहू को तो चटका दिखाना ही पड़ेगा। तब गणेश भगवान को एक उपाय सूझा। बहू जो भी माल बनाती वो सास की बासी रोटी से अदला बदली करने लगे। अब सास को नए नए व्यंजन खाने को मिलने लगे और बहू को खाने में ठंडी बासी रोटी मिलने लगी। बहू अपने मायके वालों को मालताल खाने के लिए बुलाती और जब उन्हें ठंडी बासी रोटी मिलती तो वे कहते कि तू हमें ठंडी बासी रोटी खाने के लिए बुलाती है, तू हमें फ़कीर समझती है। बहू अपने मायके वालों को सफाई देने लगी कि मैंने तो खीर पूड़ी ही बनाई थी, पता नहीं बासी रोटी में कैसे बदल गई। लेकिन उसके मायके वाले नाराज होकर जाने लगे। उस दिन बहू को बासी रोटी ही खानी पड़ी। अगले दिन फिर से सास के जाने के बाद बहू ने दाल बाटी और चूरमा बनाया और अपने मायके वालों को दाल बाटी और चूरमा खाने के लिए बुलाया। लेकिन जब उसके मायके वाले भोजन करने बैठे तो उन्हें बासी रोटी मिली। बहू के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। उसके मायके वाले फिर नाराज हो गए कि तू झूठ बोलती है, तूने कोई दाल बाटी चूरमा नहीं बुलाया, तू हमें भिखारी समझती है जो हमें ठंडी बासी रोटी खाने को बुलाती है। उधर सास जब भोजन खाने बैठी तो उसे दाल बाटी चूरमा मिला। सास के समझ में ही नहीं आ रहा था कि कैसे आजकल उसकी बहू उसे नए नए व्यंजन खाने को दे रही है। सास ने सोचा कि मैं रोज कीर्तन का नाम करके घर से बाहर आ जाती हूँ, इसीलिए शायद बहू खुश रहती है। बुढ़िया माई ने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, रोज रोज घर में जो क्लेश होता था वो भी शांत हो गया और बहू भी मुझसे खुश रहती है और मुझे भी गणेश जी की पूजा करने का समय मिल जाता है। तब एक दिन बुढ़िया माई की बहू ने अपने पति से व्यंजनों का बासी रोटी में बदल जाने वाली बात बताई और कहा कि आपकी माँ कोई जादूगरनी है, वो ही यह सब कुछ करती है। तो बुढ़िया का बेटा अपनी पत्नी से बोला कि मेरी माँ भला ऐसा क्यों करेगी। दूसरे दिन बुढ़िया माई का बेटा काम के जाने की कहकर घर में ही छिप कर बैठ गया। उसने यह बात न तो अपनी पत्नी से कही और न ही अपनी माँ से कही। बुढ़िया जब कीर्तन का नाम लेकर जाने लगी तो बहू ने बासी रोटी कपड़े में बांध करके अपनी सासू माँ को दे दी। बुढ़िया माई खुशी खुशी रोटी की पोटली लेकर चली गई। पीछे से बहू ने मालपुए, खीर और टिपोरे बनाए और अपने मायके वालों को भोजन करने के लिए बुलाया। जैसे ही उसके मायके वाले भोजन करने बैठे, बर्तनों को खोल कर देखा तो मालपुए की जगह बासी रोटी और खीर की जगह कांदा पड़ा हुआ मिला, क्योंकि उस दिन बहू ने अपनी सास को बासी रोटी और कांदा ही पोटली में बांध कर के दिया था। खुद उसके पति ने भी देखा था कि उसकी पत्नी ने उसकी माँ को कपड़े में बासी रोटी और कांदा बांध कर के दिया था।
उस दिन भी मायके वाले नाराज होकर चले गए। बहू ने वापस दुखी मन से बासी रोटी और कांदा ही खाया। फिर उसका पति घर के पिछवाड़े से चुपचाप निकल गया और अपनी माँ को गांव में ढूंढने लगा, लेकिन उसकी माँ उसे कहीं नहीं मिली। तभी उसकी माँ की वही सहेली रास्ते में मिल गई। बुढ़िया के बेटे ने अपनी माँ की सहेली से पूछा कि मौसी, आजकल मेरी माँ कीर्तन का नाम लेकर घर से चली जाती है, लेकिन गांव में तो कहीं भी कीर्तन नहीं हो रहा। मौसी, क्या आपको मालूम है कि मेरी माँ कहाँ जाती है? तब बुढ़िया की सहेली ने बुढ़िया के बेटे को पूरी सच्चाई बता दी। तब बुढ़िया का बेटा गणेश मंदिर में पहुंचा। तब उसकी माँ भोजन खा रही थी और खाने में मालपुआ और खीर था, जबकि उसके बेटे ने खुद छिप कर देखा था कि उसकी पत्नी ने बासी रोटी और कांदा ही कपड़े में बांध कर के दिया था। यह सारा दृश्य देखकर उसके बेटे का माथा ठनका। वह मनी मन सोचने लगा कि उसकी पत्नी सची कहती है, मेरी माँ सच में जादूगरनी है, वो ही बासी रोटी को मालपुए और खीर में बदल देती है। बैकुंठ में बैठे गणेश भगवान ने सोचा कि बेटा अपनी ही माँ को गलत समझ रहा है। तब गणेश भगवान बुढ़िया के सामने साक्षात प्रकट हो गए। बुढ़िया माई अपने सामने गणेश भगवान को देखकर प्रसन्न हो गई और गणेश भगवान के चरणों में गिर पड़ी। पेड़ के पीछे खड़ा बुढ़िया का बेटा यह सबको देख रहा था। तब गणेश भगवान ने बुढ़िया माई से कहा कि बुढ़िया माई, मैं तेरी पूजा से प्रसन्न हुआ, तू अपने लिए कोई वरदान मांग ले। तब बुढ़िया माई गणेश भगवान से बोली कि हे गणेश भगवान, मरने से पहले मुझे आपके दर्शन हो गए, अब मुझे कुछ नहीं चाहिए। अगर आप देना ही चाहते हैं तो मेरी बहू को सद्बुद्धि दीजिए, मेरे बेटे पोते खूब तरक्की उन्नति करें, मेरा घर धन धान्य से भरा रहे, बस यही आशीर्वाद दे दीजिए। तब गणेश भगवान बोले कि अरे बुढ़िया माई, तूने अपने लिए कुछ नहीं मांगा, मांगा भी तो अपने बेटा बहू और पोते के लिए मांगा। ऐसी बहू जो रोज तुझे बासी रोटी खाने को देती है और तेरे पीछे से बढ़िया बढ़िया माल बना करके अपने मायके वालों को खिलाती है और खुद भी खाती है, और तेरा बेटा और तेरी बहू तुझे जादूगरनी समझते हैं, जबकि तेरी बहू के बनाए हुए व्यंजनों को मैं बासी रोटी से खुद बदल देता हूँ। बुढ़िया माई गणेश भगवान से बोली कि हे गणेश भगवान, मेरी बहू मेरे बारे में कुछ भी समझे, लेकिन मेरा बेटा ऐसा नहीं है, वो मेरी बहुत इज्जत करता है। गणेश भगवान बोले कि अच्छा ऐसा है तो तू पीछे मुड़कर देख, पेड़ के पीछे खड़ा तेरा बेटा हमारी ही बातें सुन रहा है। बुढ़िया ने पीछे मुड़कर देखा तो उसका बेटा पेड़ के पीछे खड़ा नजरें नीची करके हाथ जोड़कर खड़ा था। तभी वह भाग कर आया और गणेश भगवान के चरणों में गिरकर माफी मांगने लगा। तब गणेश भगवान बुढ़िया के बेटे से बोले कि अरे मूर्ख, पापी, दुष्ट, माफी मांगनी है तो अपनी देवी जैसी माँ के चरणों में गिरकर मांग।
जिसको तूने और तेरी पत्नी ने जादूगरनी समझा। पापिन तो तेरी पत्नी है जो अपनी देवी जैसी माँ को बासी रोटी और कांदा खाने को देती है। बुढ़िया का बेटा अपनी माँ के चरणों में गिर पड़ा और अपनी गलती की माफी मांगने लगा। तब गणेश भगवान अंतर्ध्यान हो गए। बेटा अपनी माँ को लेकर घर आया और अपनी पत्नी को मारने लगा, लेकिन उसकी माँ ने उसे रोक दिया और बोली कि बेटा, मेरी बहू तो इस घर की लक्ष्मी है, बहू को कुछ मत कहे। अब बुढ़िया की बहू को भी समझ आ चुकी थी। अब बेटा बहू भी अपनी माँ के साथ गणेश जी की पूजा और व्रत करने लगे। हे गणेश जी भगवान, जैसी कृपा आपने बुढ़िया के ऊपर करी, उनका घर धन धान्य से भर दिया, वैसा सबका भरना, कहानी कहने वाले का, सुनने वाले का और हुकारा भरने वाले का। आइए अब हम गुरुवार की कहानी सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक वेश्या दंपति अपने बेटा बहू और अपनी कुंवारी बेटी के साथ रहते थे। वेश्या के बेटे की बहू हर गुरुवार का व्रत करती थी और उस दिन केले के पेड़ की पूजा करती, केले के पेड़ को जल से सींचती, घी का दीपक जलाती, परिक्रमा करती और पूजा करती थी। जब भाभी गुरुवार के दिन केले के पेड़ की पूजा करने जाती तो अपनी कुंवारी ननद को भी अपने साथ ले जाती थी और मन ही मन कहती कि हे विष्णु भगवान, मुझे एक बेटा दे दो, अगर मुझे बेटा हो गया तो मैं आपके साथ अपनी ननद का ब्याह करा दूंगी। इस तरह भाभी गुरुवार के दिन केले के पेड़ की पूजा करते समय और सींचते समय यही विनती करती। तब भगवान विष्णु ने सोचा कि आज मैं इसकी सुन लेता हूँ, फिर मैं देखता हूँ कि यह अपनी ननद का ब्याह मेरे साथ कैसे और किस तरह करवाती है। इस तरह समय बीतने लगा। तीन महीने के बाद ही भाभी को गर्भ ठहर गया और नवे महीने में भाभी को एक सुंदर पुत्र पैदा हो गया। पुत्र पैदा होने के बाद भाभी तो अपना वचन भूल गई, लेकिन भगवान विष्णु नहीं भूले। जब सूरज पूजन और कुआं पूजन हो गया और बेटा सवा महीने का हो गया तो भाभी पहली बार अपने मायके में मुंह उठने जा रही थी। तो वह उसी रास्ते से अपने मायके में जा रही थी जिस रास्ते में वह केले का पेड़ था। पुराने समय में कहीं जाना आना होता था तो खेतों की मुंडेर पर से पैदल पैदल जाया करते थे या फिर वन में से पैदल पैदल जाते थे। जब भाभी केले के पेड़ के नीचे से गुजरी तो पेड़ में से आवाज़ आई कि अरे, तूने कहा था कि मुझे एक बेटा दे दो तो मैं अपनी कुंवारी ननद का ब्याह तुम्हारे साथ करवा दूंगी, परंतु तू तो अपनी बोलारी भूल गई।
भाभी ने आसपास देखा तो उसे कोई दिखाई नहीं दिया कि तभी केले का पेड़ जोर जोर से हिलने लगा। यह देखकर भाभी डर गई। उसे अपनी कही हुई बात याद आ गई। वह अपने बच्चे को लेकर जल्दी जल्दी मायके में पहुंच गई। भाभी मायके में जितने दिन भी रही उसका मन बेचैन रहा। भाभी के माता पिता और भाई बहन ने उससे पूछा कि तू परेशान क्यों है, परंतु उसने किसी को कुछ नहीं कहा। जब भाभी वापस ससुराल आई तो वह उस रास्ते से नहीं आई जिस रास्ते में वह केले का पेड़ पड़ता था। वह दूसरे रास्ते से ससुराल में आ गई। ससुराल आने के बाद भी वह परेशान रहने लगी। तब भाभी के सास ससुर और पति ने पूछा कि तुम यहाँ से मायके गई थी तो बहुत खुश थी, लेकिन जब से तुम मायके से आई हो तुम बहुत उदास दिखाई दे रही हो। क्या मायके में किसी ने कुछ उल्टा सीधा तो नहीं कह दिया? तब भाभी ने हंसते हुए कहा कि किसी ने कुछ नहीं कहा, मुझे कुछ दिनों से कमजोरी महसूस हो रही है। तब सास ससुर और पति ने कहा कि हम कुछ दिनों के लिए काम वाली लगा लेते हैं, तुम कुछ महीने आराम कर लो। तब घर के कामकाज, बर्तन, झाड़ू पोछा और रोटी के लिए एक काम वाली लगा दी। फिर भी भाभी दिन पर दिन सूखने लगी। उसकी भूख, प्यास, नींद सब गायब हो गई। परिवार में सबने भाभी से बहुत पूछा, लेकिन उसने किसी को कुछ नहीं बताया। परिवार वालों ने उसे डॉक्टर, नीम हकीम, वैद्य और डॉक्टर को दिखाया, लेकिन सब ने कहा कि यह स्वस्थ है, इसे कोई बीमारी नहीं है। तब एक दिन की बात है, गुरुवार का दिन था। घर के दरवाजे पर एक बहुत सुंदर नवयुवक आया। उसने वैश्य दंपति को प्रणाम किया और कहा कि मैं आपके बहू का मुंह बोला भाई हूँ। तब भाभी को बुलाया गया और पूछा गया कि तुम्हारा कोई मुंह बोला भाई आया है। भाभी दरवाजे पर देखने गई। उसने पूछा कि आप कौन हैं, मेरा कोई मुंह बोला भाई नहीं है। तब उस नवयुवक ने धीरे से कहा कि भाभी, मैं तो वही केले का पेड़ हूँ। मैं आपको याद दिलाने आया हूँ कि आप अपनी ननद से मेरी शादी कब करवाओगी। यह सुनकर भाभी थरथर कांपने लगी। तभी नवयुवक साहूकार दंपति के पास भीतर आकर बैठ गया। उसने कहा कि माँ बाबूजी, मैं बाहर गांव कमाने गया था, तब मेरी यह बहन बहुत छोटी थी। मैं कुछ दिन पहले ही गांव आया हूँ। मैं अपनी मुंह बोली बहन से मिलने चला आया। साहूकार दंपति बोले कि अरे साढ़ू भाई, अगर आ ही गए हो तो कुछ दिन हमारे साथ ही रहो। इस तरह वह नवयुवक वहीं रहने लगा। परिवार के लोगों को उसका व्यवहार बहुत अच्छा लगा। कुछ दिनों में सब उसको पसंद करने लगे। तब साहूकार दंपति ने अपनी बहू के मुंह बोले भाई को अपनी लड़की के लिए पसंद कर लिया। बहू को जब ये पता लगा तो उसे बहुत खुशी हुई।
अब उसकी परेशानी खत्म हो चुकी थी। वह खूब बढ़ चढ़कर अपने ननद के विवाह की तैयारी करने लगी। फिर एक दिन धूमधाम से विवाह भी हो गया। मुंह बोला भाई अपनी पत्नी को लेकर खुशी खुशी चला गया। तब पहला त्योहार राखी आया। तब साहूकार दंपति ने अपने बेटा बहू से कहा कि पहला त्योहार आया है, तुम दोनों राखी बंधवाने अपनी बहन के यहाँ चले जाओ। बेटे ने हामी भर दी, लेकिन बहू के पाँव के नीचे से जमीन सरक गई और ऊपर से आसमान हट गया। वह सोच में पड़ गई कि अब मैं अपने पति को लेकर कहाँ जाऊंगी, अब मैं सबको क्या बताऊं। तब वह उसी समय केले के पेड़ के पास गई और बोली कि हे ईश्वर, हे ईश्वर, मेरी ननद से आपका विवाह हो गया। अब मेरे पति और सास ससुर कह रहे हैं पहली राखी पर राखी बंधवाने बहन के ससुराल जाना है। अब हे ईश्वर, मैं अपने पति को लेकर कहाँ जाऊं? तभी वहां आकाशवाणी हुई। केले के पेड़ ने कहा कि तुम अपने पति को लेकर यहीं इसी पेड़ के पास आ जाना, लेकिन सवा प्रहर से ज्यादा देर मत रुकना। आकाशवाणी सुनकर भाभी खुश हो गई और केले के पेड़ को प्रणाम करके खुशी खुशी घर आ गई। तब रक्षाबंधन के दिन भाभी अपने बच्चे और पति को लेकर उसी केले के पेड़ के पास पहुंची तो उस केले के पेड़ की जगह बहुत सुंदर महल नुमा मकान बना हुआ था। नौकर चाकर, हाथी, घोड़े, ऊंट, दास दासियां सब कुछ था। भाभी भी देख कर के आश्चर्यचकित हो गई। सुंदर नवयुवक और ननद ठाठ की जिंदगी जी रहे थे। भाभी को देखते ही ननद गले से लग गई और भाभी से बोली कि भाभी, आपकी वजह से मुझे यह घर वर मिला है। मुझे आपके गुरुवार और केले के पेड़ को सींचने का फल मिला है। बहन ने अपने भाई व भाभी और भतीजे के राखी बांधी तो भाभी ने भी अपने मुंह बोले भाई के राखी बांधी। सवा प्रहर का समय देखते देखते ही खत्म हो गया। तब भाभी ने अपने पति से कहा कि अब हमें चलना चाहिए, बहुत देर हो गई है। लेकिन पति का मन इतनी जल्दी वापस जाने का नहीं हो रहा था। तब भाभी बोली कि हमारा बच्चा रो रहा है, हमें वापस चलना चाहिए। तब भाभी अपने बच्चे और पति को लेकर वहां से विदा हो गई। थोड़ी दूर आगे जाने के बाद भाभी से उसका पति बोला कि मेरी छतरी तो तुम्हारे भाई के घर ही रह गई है, चलो हम छतरी लेकर आते हैं। भाभी ने अपने पति को बहुत मना किया कि कोई बात नहीं, छतरी आपकी बहन के घर में है, हम दूसरी छतरी खरीद लेंगे। लेकिन पति नहीं माना।
तब वे वापस उसी स्थान पर पहुंचे, लेकिन पहले जहां महलनुमा मकान खड़ा था वहां उजाड़ वन था। मात्र एक केले का पेड़ था जिसके ऊपर छतरी लटक रही थी। भाई यह देखकर आश्चर्य में पड़ गया। उसने कहा कि अरे अरे, थोड़ी देर पहले जहां तेरे मुंह बोले भाई का महलनुमा मकान था वह अचानक से कहाँ गायब हो गया। एक क्षण पहले यहाँ सब कुछ था, नौकर चाकर, हाथी घोड़े, ऊंट, दास दासियां थे, वे सब कहाँ गायब हो गए? सच सच बता, तूने मेरी बहन की शादी किसी भूत प्रेत से तो नहीं करवा दी? कहाँ है तेरा मुंह बोला भाई और उनका घर? सबको सच सच बता। तो भाभी बोली कि आप पहले घर चलिए, मैं घर चलकर आपको सब सच बता दूंगी। तब वे घर आए। घर आने के बाद भाभी ने अपने पति और सास ससुर को पूरी सच्चाई बता दी और कहा कि मेरी ननद का विवाह तो भगवान के साथ हुआ है। यह सुनकर सभी बहुत खुश हुए। भाभी को गुरुवार के व्रत का फल मिला और साथ ही उसकी ननद को भी मिला। हे विष्णु भगवान, जैसा फल आपने भाभी और ननद को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। एक बार एक गांव में दो भाई रहते थे। उनकी दोनों की शादी हो चुकी थी। बड़ा भाई अच्छा कमाता था, लेकिन छोटे भाई की नौकरी नहीं थी। आए दिन बड़े भाई की पत्नी छोटे भाई की पत्नी से लड़ाई करती कि मेरा पति ज़्यादा कमाता है तो क्या हम ज़्यादा खर्चा करें, कल को हमारा परिवार भी बड़ा होगा, हमें उनके लिए भी तो बचाना है। तब एक दिन यह लड़ाई ज़्यादा बढ़ गई। घर जमीन का बंटवारा हो गया। बड़े भाई की पत्नी ने चालाकी से छोटे भाई को पुराना मकान और बंजर जमीन का टुकड़ा दे दिया और धन का बंटवारा भी नहीं किया। छोटा भाई और उसकी पत्नी बड़े ही सरल और सीधे थे, चुपचाप पुराने मकान में रहने चले गए। छोटा भाई और उसकी पत्नी बड़े ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे। वे दोनों ही शुक्रदेव भगवान की पूजा और व्रत करते थे। उन्होंने शुक्रवार के दिन एक भूखे ब्राह्मण को भोजन कराने का नियम ले रखा था। इस तरह उनके दिन बीतने लगे। शाम को उसका पति घर आया तो पत्नी ने कहा कि आप तालाब पर जाइए और कोई भूखा ब्राह्मण हो तो उसे खाने का न्योता देकर आइए। पति तालाब पर गया तो वहां शुक्र देवता एक ब्राह्मण का वेश बनाकर के बैठे हुए थे। वे उनकी परीक्षा लेना चाहते थे।
तब छोटा भाई ब्राह्मण देवता से बोला कि हे ब्राह्मण देवता, क्या आप आज मेरे घर भोजन करने के लिए पधारेंगे? तो शुक्र देवता जो ब्राह्मण के वेश में थे, उन्होंने कहा कि पुत्र तुम चलो, मैं संध्या पूजन करके आता हूँ। तब पति वापस घर आ गया। थोड़ी देर बाद शुक्र देवता छोटे भाई के घर पहुंच गए। दोनों पति पत्नी ने ब्राह्मण को प्रणाम किया, बैठने के लिए सुंदर आसन दिया, थाल में खिचड़ी परोस दी। खिचड़ी खाने के बाद शुक्र देवता बोले कि वत्स, आज रात्रि को मैं यहीं विश्राम करूंगा, सुबह होते ही चला जाऊंगा। दोनों पति पत्नी ने ब्राह्मण देवता को सोने के लिए एक खाट दी। खाट पर एक बहुत सुंदर चादर बिछा दी। दोनों पति पत्नी बाहर आंगन में सो गए। अर्धरात्रि में शुक्र देवता जो ब्राह्मण के वेश में थे, उन्होंने छोटे भाई से कहा कि वत्स, मुझे शौच जाना है, मेरे पेट में दर्द हो रहा है। तब छोटा भाई ब्राह्मण देवता रूपी शुक्रदेव से बोला कि हे ब्राह्मण देवता, हमारे घर के पिछवाड़े में खाली जगह है, आप वहां शौच कर लीजिए और इस साड़ी से पोंछ लेना। तब शुक्र देवता ने ऐसा ही किया। उसके बाद शुक्र देवता उनकी झोपड़ी को ठोकर मार गए और अंतर्ध्यान हो गए। सुबह जब दोनों पति पत्नी सोकर उठे तो उन्होंने देखा उनका घर एक सुंदर महल में बदल चुका था। घर में अन्न धन के भंडार भरे पड़े थे। जहां पर भगवान ने शौच किया वहां सोने चांदी हीरे मोती का ढेर पड़ा था और जिस साड़ी से उन्होंने पोंछा वह सोने की हो गई थी। दोनों पति पत्नी समझ गए कि वह ब्राह्मण देवता कोई और नहीं, स्वयं शुक्र देवता ही थे। थोड़ी देर के बाद जिठानी को जब पता चला तो वह भागी भागी आई और इस चमत्कार का कारण पूछने लगी। देवरानी बड़ी ही सीधी और सरल स्वभाव की थी, उसने पूरी सच्चाई बता दी। जिठानी भागी भागी वापस घर आई और आते ही अपने पति से बोली कि आप भी तालाब पर जाइए और वहां से ब्राह्मण देवता को भोजन का निमंत्रण देकर आइए। पति ने अपनी पत्नी से कहा कि भगवान, मेरा छोटा भाई और उसकी पत्नी तो बेचारे बहुत दुखी और गरीब थे, हमारे घर में किस चीज की कमी है जो तुम देखा देखी करती हो। लेकिन पत्नी नहीं मानी। तब बड़ा भाई तालाब पर गया। वहां पर शुक्र देवता ब्राह्मण का रूप धरकर पहले से ही बैठे थे। बड़े भाई ने ब्राह्मण देवता को भोजन का निमंत्रण दिया तो ब्राह्मण ने बड़े भाई से कहा कि तुम चलो, मैं संध्या पूजन करके आता हूँ।
तब जेठानी ने घर में तरह तरह के पकवान बनाए। तभी ब्राह्मण देवता आ गए। जेठानी ब्राह्मण देवता से बोली कि हे ब्राह्मण देवता, मेरी देवरानी ने तो आपको खिचड़ी खिलाई थी, मैं तो आपको छप्पन तरह के व्यंजन खिलाऊंगी, आप मजे से खाइए। तब शुक्र भगवान वेश में ब्राह्मण देवता ने भोजन खाया। भोजन खाकर ब्राह्मण देवता जाने लगे तो जेठानी बोली कि हे ब्राह्मण देवता, आज रात्रि को आप मेरे घर में ही विश्राम कीजिए। मेरी देवरानी ने तो आपके खाट बिछाई थी, मैं तो आपको मखमल के गद्दों पर सुलाऊंगी। उसके बाद शुक्र देवता आराम करने लगे। अर्धरात्रि में शुक्र देवता ने जेठानी से कहा कि मुझे शौच जाना है, मेरे पेट में दर्द हो रहा है। तो जेठानी बोली कि हे ब्राह्मण देवता, मेरी देवरानी का तो टूटा फूटा मकान था, मेरा तो तीन मंजिला मकान है, आप जहाँ चाहे वहाँ शौच कर सकते हैं। शुक्र देवता शौच करके अंतर्ध्यान हो गए। सुबह जब जेठानी सोकर उठी तो उसका घर दुर्गंध से भरा हुआ था। दोनों जेठ जेठानी भागे भागे तालाब पर गए तो शुक्र देवता अभी भी ब्राह्मण वेश में वहां बैठे हुए थे। जेठानी ने भगवान के चरण पकड़ लिए और बोली कि हे ईश्वर, देवरानी का घर तो आपने धन दौलत से भर दिया और मेरे घर में गंदगी का ढेर कर दिया। तो ब्राह्मण रूप में शुक्र देवता भगवान जेठानी से बोले कि तू बड़ी ही स्वार्थी और लालची है, तूने देखा देखी करी। तब बड़ा भाई भगवान से हाथ जोड़कर माफी मांगते हुए बोला कि हे ईश्वर, अब आप हमारे घर से गंदगी हटाइए। तब शुक्र देवता भगवान बोले कि एक शर्त पर गंदगी की माया हटाऊंगा, जब तुम अपने धन में से आधा धन और जमीन में से आधी जमीन अपने छोटे भाई और उसकी पत्नी को दोगे। तुमने अपने छोटे भाई के साथ नाइंसाफी करी है। तब दोनों जेठ जेठानी ने सुई में से सुई और धन में से धन छोटे भाई और उसकी पत्नी को दिया। तब भगवान ने अपनी गंदगी की माया हटाई। जय हो शुक्र देवता की जय। शनिवार की व्रत कथा। एक बार की बात है, एक नगर में एक राजा अपनी पत्नी और माता-पिता के साथ रहता था। राजा हर शनिवार का व्रत करता था और शनिदेव की पूजा करता था, पीपल के पेड़ को सींचता, दिया बाती करता और सूत लपेटता था। तब शनिदेव भगवान ने राजा की परीक्षा लेनी चाहिए, यह देखने के लिए कि राजा सत्य के मार्ग पर चलता है या फिर उसे छोड़ देता है। तब एक रात्रि में शनिदेव भगवान ने स्वप्न में आकर राजा से कहा कि हे राजा, मैं शनिदेव बोल रहा हूँ, मैं तेरे लगूंगा। स्वप्न में ही राजा ने पूछा कि हे शनिदेव, मुझसे ऐसी क्या गलती हो गई जो आप मेरे लगने जा रहे हैं?
तो शनिदेव ने कहा कि हे राजा, मैं तो सभी के लगता हूँ, चाहे वह अमीर हो गरीब हो, राजा हो रंक हो भिखारी हो, मैं तो सबके लगता हूँ। इसलिए हे राजन, मैं तेरे ढाई साल का ढैया लगने जा रहा हूँ। यह कहकर शनिदेव चले गए। सुबह जब राजा सोकर उठे तो राजा को स्वप्न वाली बात याद आई। राजा ने अपनी स्वप्न वाली बात अपनी पत्नी और माता-पिता को बताई। साथ ही यह भी कहा कि मैं अपना ये ढाई साल का समय राज्य से बाहर रहकर बिताऊंगा, क्योंकि शनिदेव की वक्र दृष्टि का असर मेरे साथ तुम सब पर भी पड़ सकता है, साथ ही मेरे राज्य की प्रजा पर भी पड़ सकता है। इसलिए ढाई साल तक मैं राज्य से बाहर रहकर यह समय बिताना चाहता हूँ। माता-पिता और पत्नी ने बहुत समझाया, लेकिन राजा नहीं माने। राजा ने साधारण वस्त्र पहने और कीमती वस्त्र और आभूषणों को खोलकर राज्य से बाहर चले गए। चलते चलते राजा एक बगीचे में पहुंचे। वह बगीचा बहुत हरा भरा था। तरह तरह के उसमें फूलों के और फलों के वृक्ष लगे हुए थे। लेकिन जैसे ही राजा की दृष्टि बगीचे पर पड़ी कि वह बगीचा पूरा सूख गया। बगीचे के मालिक ने कहा कि न जाने किस पापी की दृष्टि मेरे बगीचे पर पड़ी कि मेरा पूरा ही बगीचा सूख गया। जब राजा ने माली की बात सुनी तो राजा समझ गया कि उसकी बुरी दशा शुरू हो चुकी है। राजा वहां से भी आगे चल दिया। आगे उसके मित्र का घर आया। राजा ने सोचा कि कुछ समय मित्र के घर रहूंगा, फिर आगे चला जाऊंगा। राजा ने एक राहगीर के साथ अपने मित्र के घर संदेश पहुंचाया कि तुम मेरे मित्र से जाकर के कहो कि तुम्हारा राजा मित्र आया है। जब राहगीर ने राजा के मित्र से जाकर के कहा तो मित्र ने कहा कि मेरा राजा मित्र कैसे हालों में है। तो राहगीर बोला कि वह फटे पुराने हालों में है, बाल बिखरे हुए हैं, चप्पल टूटी हुई है और कपड़े भी गंदे हो रखे हैं। तो राजा का मित्र बोला कि वह मेरा मित्र नहीं हो सकता, मेरा मित्र तो राज्य का राजा है, वह तो कोई बहरूपिया होगा। उससे कहो कि वह यहाँ से चला जाए, नहीं तो मैं उसे जेल में डलवा दूंगा। राहगीर ने राजा से जाकर पूरी बात कही। राजा ने राहगीर से कहा कि अरे भाई, कोई बात नहीं, उसका कोई दोष नहीं, यह सब मेरी बुरी दशा का दोष है। राजा वहां से भी आगे चल दिया। आगे उसकी बहन का नगर आया। राजा ने एक पनिहारिन से कहलवाया कि जाओ मेरी बहन से कहो कि तुम्हारा भाई आया है। पनिहारिन ने जाकर राजा की बहन से कहा कि अरे बहन, तुम्हारा भाई आया है। बहन ने पनिहारिन से पूछा कि मेरा भाई कैसे हालों में है। पनिहारिन ने कहा कि बहुत बुरे हालों में है।
कपड़े फटे हुए हैं, बाल बिखरे हुए हैं, चप्पल टूटी हुई है। तब बहन ने सोचा कि अगर भाई को मैं ऐसे हालों में महल में लेकर आऊंगी तो मेरी देरानी, जिठानी, ननद और मेरी सास मेरा बहुत मजाक उड़ाएगी। तब बहन ने दासी के साथ राजा को उजाड़ टूटे फूटे महल में ठहरवा दिया और एक चांदी के थाल में हीरे मोती पन्ना सोना चांदी भिजवा दिए और साथ ही एक थाल में तरह तरह के व्यंजन दास दासियों के साथ भाई के लिए भिजवा दिए। लेकिन वह स्वयं अपने भाई के पास नहीं गई। जैसे ही राजा की दृष्टि दोनों थालों पर पड़ी तो चांदी का थाल लोहे के थाल में बदल गया, हीरे मोती कोयले में बदल गए, तरह तरह के व्यंजन रोटी और कांदा में बदल गए। तब राजा ने रोटी और कांदा खाया और लोहे के थाल और कोयलों को वहीं खड्डा खोद कर गाड़ दिया। राजा वहां से भी उदास मन से आगे चल दिया। आगे एक अन्य नगर आया। वहां एक सोने चांदी की बड़ी सी दुकान राजा को दिखाई दी। राजा ने वहां जाकर उस दुकान के मालिक से काम मांगा। दुकान के मालिक ने कहा कि तुम कौन हो, पहले तुम्हें इस गांव में नहीं देखा। राजा ने दुकान के मालिक से कहा कि सेठ जी, मेरा नाम विक्रम है, मैं काम की तलाश में दूसरे राज्य से इधर राज्य में आया हूँ, क्या मुझे काम मिलेगा? तो दुकान के मालिक ने कहा कि भाई मेहनताना क्या लोगे? राजा बोला कि सेठ जी, बस रहने और खाने को मिल जाए और कुछ नहीं चाहिए। तब सेठ जी ने उसे रख लिया। सेठ जी ने कहा कि अरे भाई, अरे भाई सुबह शाम का खाना मेरे घर खा लिया करो और रात्रि में इसी दुकान पर सो जाया करो। राजा ने स्वीकार कर लिया। समय अच्छे से बीत रहा था, लेकिन शनि का ढैया तो अभी भी चल रहा था। यह राजा को अच्छे से याद था। तब एक दिन घर से भोजन दुकान पर नहीं आया तो सेठ जी ने अपने नौकर विक्रम से कहा कि अरे भाई, घर से खाना आने में देर हो गई, ऐसा लगता है कि तुम्हारी सेठानी कोई काम में व्यस्त है। ऐसा करो, तुम घर जाकर भोजन खाकर आ जाओ और मेरे हिस्से का रोटी का डिब्बा लेकर आ जाना। तब राजा सेठ जी के घर पहुंचा। सेठानी ने विक्रम को भोजन का थाल परोस दिया। राजा सेठानी के घर भोजन खा रहा था कि तभी राजा की नजर कमरे में मोर की आकार की खूंटी पर पड़ी, जिसके ऊपर सेठानी का ढाई करोड़ का हार लटक रहा था। तभी मोरनी हार को निगलने लगी। राजा के देखते देखते मोरनी पूरा हार निगल गई। अब राजा समझ गया कि उसका बुरा समय शुरू हो गया है। राजा ने जल्दी जल्दी भोजन खाया और मालिक के लिए रोटी का डिब्बा लेकर दुकान पर आ गया। थोड़ी देर में ही सेठानी हाँफती और भागती हुई दुकान पर आई और सेठ जी से बोली कि सुनो जी, आपके इस नौकर ने मेरा ढाई करोड़ का हार चुरा लिया है। इसके सिवा घर में न कोई आया न गया। आप इससे पूछिए कि मेरा ढाई करोड़ का हार कहाँ है।
सेठ जी ने सुना तो उसके हाथ पैर फूल गए। उन्होंने अपने नौकर से कहा कि अरे भाई, अगर तुमने हार चोरी किया है तो सच सच बता दो, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा और राजा से इसकी शिकायत भी नहीं करूंगा। तुम भी भले इंसान हो, ढाई करोड़ का हार देखकर तो किसी की भी नीयत बदल सकती है। मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा, अब जल्दी से बताओ मेरी पत्नी का हार कहाँ है। तब राजा मन ही मन सोचने लगा कि अगर मैं इन्हें कहूंगा कि हार मोर की आकार की खूंटी निगल गई तो ये लोग मुझे पागल समझेंगे। तब राजा ने कहा कि सेठ जी, मैंने हार चोरी नहीं किया। बार बार पूछने पर भी राजा ने एक ही जवाब दिया कि मैंने हार चोरी नहीं किया। आखिर में सेठ जी अपने नौकर को लेकर उस नगर के राजा के पास गए और राजा से पूरी बात कही कि मेरे इस नौकर ने मेरी पत्नी का सवा करोड़ का हार चुरा लिया है। तब राजा ने नौकर से पूछा कि मैं तुमसे तीन बार पूछूंगा, अगर तुमने सही जवाब दे दिया तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, लेकिन अगर तुमने झूठ बोला तो मैं तुम्हें इसकी कठोर सजा दूंगा। उस राजा का एक ही नियम था, वो भी बड़ा सरल था। वह आंख के बदले में आंख निकाल लेता था और हाथ के बदले में हाथ काट लेता था। राजा ने तीन बार सेठ जी के नौकर से पूछा, लेकिन राजा विक्रमादित्य एक ही जवाब दे रहे थे कि महाराज, मैंने अपने सेठ जी का हार नहीं चुराया। तब राजा ने नौकर के दोनों हाथ कटवा दिए और उसे जेल खाने में बंद कर दिया। अब राजा तहखाने में पड़ा पड़ा अपने अच्छे दिनों को याद करके दर्द भरे गीत गा रहा था। जब महल में राजा की लड़की ने नौकर के गाने को सुना तो उसने अपनी दासी से कहा कि हे दासी, यह दर्द भरा गीत कौन गा रहा है? तो दासी ने कहा कि हे महारानी जी, हमारे तहखाने में एक कैदी है, वही यह दर्द भरा गीत गा रहा है। तो राजकुमारी दासी के साथ तहखाने में गई और राजा विक्रमादित्य के गाने को सुनने लगी। राजा की लड़की को गाने सुनने का बहुत शौक था। अब वह रोज तहखाने में जाकर राजा विक्रमादित्य की सेवा करने लगी और उससे अच्छे अच्छे गाने सीखने लगी। राजकुमारी को उस कैदी से प्यार हो गया। जब राजा को पता चला तो राजा ने राजकुमारी का तहखाने में जाने पर पाबंदी लगा दी। तब राजकुमारी ने अन्न जल का त्याग कर दिया। चार दिन तक राजकुमारी ने भोजन नहीं खाया। तब राजा रानी ने अपनी बेटी को बहुत समझाया कि बेटी, यह एक नौकर है, साथ ही यह चोर भी है। तब राजकुमारी बोली कि पिताजी, मैं विवाह करूंगी तो इसी के साथ करूंगी, अन्यथा मैं आजीवन कुंवारी रहूंगी। राजा रानी ने अपनी बेटी को बहुत समझाया, कि बेटी, यह चोर है, भिखारी है, साथ ही यह लूला भी है, यह खुद नहीं खा सकता, तुम्हें क्या खिलाएगा। लेकिन प्रेम तो अंधा होता है। राजकुमारी जिद पर अड़ गई। तब राजा रानी अपनी बेटी के जिद के आगे हार गए। तब राजा रानी ने अपनी बेटी का विवाह नौकर से करवा दिया। अब वह महल में घर जवाई बनकर रहने लगा। समय बीतने लगा। जब शनि का ढैया समाप्त हुआ तो एक रात्रि को शनिदेव वापस राजा के स्वप्न में आए और बोले कि हे राजन, तू सो रहा है या जाग रहा है? राजा ने शनिदेव से कहा कि हे शनिदेव, हे शनिदेव, जिसके ऊपर आपकी शनि की ढैया चल रही हो वह कैसे सो सकता है? तब शनिदेव राजा से बोले कि हे राजन, तेरा शनि की ढैया का समय समाप्त हो गया है, अब मैं तुझे छोड़कर जा रहा हूँ। जाते जाते तेरा समय अच्छा कर जाऊंगा। सुबह जब राजा सोकर उठा तो उसने देखा कि उसके दोनों हाथ सही सलामत थे। जब राजकुमारी ने देखा तो उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उसने अपने पति से पूछा कि सच सच बताइए कि आप कौन हैं। तब नौकर ने पूरी सच्चाई बताई। तब राजकुमारी ने अपने माता पिता को पूरी सच्चाई बताई कि मेरा पति न नौकर है, न भिखारी है, न चोर है, बल्कि ये तो राजा विक्रमादित्य हैं। इनके ऊपर तो शनि की ढैया का समय चल रहा था। इनकी खराब दशा का एकमात्र यही कारण था। तब राजा ने विक्रमादित्य से सेठानी के हार चोरी का कारण पूछा तो राजा विक्रमादित्य ने कहा कि हे महाराज, सेठानी का हार मोर की आकार की खूंटी पर टंगा हुआ था। मेरे देखते देखते ही मोर के आकार की खूंटी पूरे हार को निगल गई। अगर उस समय मैं आपको यह बात बताता तो मेरी बात पर कोई यकीन नहीं करता। तभी महल में सेठ सेठानी आए और राजा से बोले कि हे महाराज, मेरा नौकर सच कह रहा है। आज जब हम सो कर उठे तो हमें ढाई करोड़ का हार उसी खूंटी पर टंगा हुआ मिला। अब तो महल में खुशियां मनाई जाने लगी। तब राजा विक्रमादित्य ने राजा रानी से कहा कि हे महाराज, अब हमें इजाजत दीजिए, मैं अपनी पत्नी को लेकर अपने राज्य में जाना चाहता हूँ। तब राजा रानी ने अपनी बेटी और जवाई को खूब सारे हाथी घोड़े, लाव लश्कर, हीरे मोती, खूब सारे जेवरात और उपहार और दास दासियां देकर विदा कर दिया। अब राजा रानी अपने लाव लश्कर के साथ अपने राज्य की ओर चल दिए। तब सबसे पहले राजा की बहन का गांव आया। राजा ने नौकर भेजकर अपनी बहन को संदेश भिजवाया। जब बहन को पता लगा कि उसका भाई खूब लाव लश्कर के साथ आ रहा है तो बहन ने अपने भाई को महल में बुलवाया। लेकिन राजा ने कहा कि हम तो उसी उजाड़ टूटे फूटे महल में ठहरेंगे। फिर राजा ने जहां लोहे की थाली व कोयले गाड़े थे उसे खोदा तो वहां चांदी का थाल और हीरे मोती सोने चांदी के सिक्के मिले। तब राजा ने वह थाल अपनी बहन को दिया और वहां से आगे चल दिया। आगे उनके मित्र का गांव आया। राजा ने मित्र को संदेश भिजवाया। जब मित्र को पता चला तो वह दौड़ा दौड़ा आया। तब राजा अपने मित्र से मिला। तब राजा ने अपने मित्र से कहा कि हे मित्र, तीन साल पहले मैं तुमसे मिलने यहीं आया था, तब मेरी बुरी दशा चल रही थी, तो तुमने मुझे पहचाना नहीं। तब मित्र ने अपने राजा मित्र से अपने व्यवहार की क्षमा मांगी। राजा ने कहा कि अरे मित्र, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं। उसके बाद राजा वहां से आगे चल दिया। आगे वही बगीचा आया। अब की बार राजा की नजर पड़ते ही वह बगीचा हरा भरा हो गया। सुंदर सुंदर फूलों और फलों से पेड़ लद गए। तब माली बोला कि हे महाराज, आपके कदम पड़ते ही मेरा बगीचा हरा भरा हो गया, लेकिन तीन साल पहले पता नहीं किसकी नज़र मेरे बगीचे पर पड़ी थी कि मेरा पूरा बगीचा ही सूख गया था। तब राजा ने माली से कहा कि अरे भाई, पहले भी मेरी ही नज़र पड़ी थी, लेकिन तब मेरी बुरी दशा चल रही थी। उसके बाद राजा नई रानी और लवाजमे के साथ अपने नगर में पहुंचा। राजा की प्रजा ने जब अपने राजा और नई रानी को देखा तो उनका खूब आवभगत किया गया। उनके माता पिता और बड़ी रानी ने अपने पति और नई रानी से मिलकर बहुत खुश हुए और उनका खूब आदर सत्कार किया। जय हो शनिदेव महाराज की जय। एक बार एक गांव में एक बुढ़िया माई अपनी लड़की के साथ रहती थी। बुढ़िया माई रोज भीख मांगकर लाती और खाना बनाकर एक रोटी रोज सूर्य नारायण भगवान को चढ़ाती। उसके बाद ही बुढ़िया माई अपनी बेटी के साथ भोजन खाती थी। बुढ़िया माई ने यह नियम ले रखा था, एक रोटी सूर्य नारायण भगवान को चढ़ाने के बाद ही वह भोजन खाती थी। तब एक दिन बुढ़िया माई पूरे दिन भीख मांगती रही, लेकिन फिर भी उसे एक रोटी के जितना ही आटा मिला। बुढ़िया माई ने उस आटे से एक मोटी रोटी बनाई और पनघट पर पानी लेने के लिए जाने लगी तो उसने अपनी बेटी से कहा कि बेटी, मैं पानी लेकर आती हूँ, तू रोटी का ध्यान रखना, कोई बिल्ली चूहा मुंह न लगा दे। बुढ़िया के जाने के बाद सूर्य भगवान एक साधु का वेश बनाकर बुढ़िया के घर भिक्षा मांगने आए। उस समय बुढ़िया जल लेने पनघट पर गई हुई थी। घर पर केवल बुढ़िया की लड़की अकेली थी। बुढ़िया की बेटी सोचने लगी कि अगर साधु को रोटी नहीं दूंगी तो माँ डांटेगी। ऐसा सोचकर उसने रोटी का एक टुकड़ा तोड़कर साधु को दे दिया। जब बुढ़िया पानी लेकर घर आई और उसने रोटी का टुकड़ा टूटा हुआ देखा तो उसने अपनी बेटी से पूछा कि बेटी, रोटी का टुकड़ा टूटा हुआ क्यों है? तो बेटी ने कहा कि माँ, तुम ही तो कहती हो कि अगर कोई साधु भिक्षा मांगने आए तो उसे खाली मत भेजा कर। माँ, तुम्हारे जाने के बाद एक साधु भिक्षा मांगने आया था तो मैंने उसे एक टुकड़ा रोटी का तोड़कर दे दिया। यह सुनते ही बुढ़िया को बहुत दुख हुआ कि रोटी झूठी हो गई, क्योंकि उसने एक नियम ले रखा था कि वह पहले सूर्य भगवान को भोग लगाती थी, उसके बाद ही वह भोजन खाती थी। उस दिन दोनों माँ बेटी भूखी ही सो गई। उस रात्रि को बुढ़िया मर गई।
उसकी बेटी माँ के मरने पर बहुत रोई। तब पड़ोसियों ने बुढ़िया माई का दाह संस्कार करवा दिया। अब उसकी लड़की लोगों के घरों से भिक्षा मांग कर के खाने लगी। देखते ही देखते बुढ़िया की लड़की बड़ी सुंदर और रूपवान दिखाई देने लगी। एक दिन राजा का लड़का बुढ़िया की झोपड़ी के सामने से गुजरा तो वह बुढ़िया की लड़की की सुंदरता पर मोहित हो गया। महल में आकर वह खटवा की पाटी लेकर सो गया और उसने यह जिद पकड़ ली कि मैं उसी लड़की से विवाह करूंगा जो वह झोपड़ी में रहती है। राजा रानी ने अपने बेटे को बहुत समझाया, लेकिन उनका बेटा नहीं माना। थक हार कर राजा रानी ने अपने बेटे की शादी बुढ़िया की लड़की से करवा दी। शादी के बाद उसने महल में अच्छा अच्छा भोजन देखा। ऐसा स्वादिष्ट भोजन उसने पहले कभी नहीं देखा था। कुछ महीनों के बाद ही बुढ़िया की बेटी गर्भवती हो गई। राजा के और भी पत्नियां थी, लेकिन किसी से भी राजा को औलाद सुख नहीं मिला था। तब एक दिन राजा अपनी नई रानी से पूछने लगा कि तुम्हें कुछ खाने की इच्छा हो तो बताओ। तो बुढ़िया की बेटी मन ही मन सोचने लगी कि मैंने इतने अच्छे अच्छे पकवान आज से पहले कभी नहीं खाए। हमेशा पहले माँ जिंदा थी तो वह भीख मांग कर लाती थी। माँ के मरने के बाद मैं भी लोगों के घरों से भीख मांग कर ही लाती थी। तो कभी सूखी रोटी मिलती थी तो कभी घूघरी मिलती थी तो कभी आटा मिलता था। मैं राजा से क्या कहूँ, मुझे तो इन चीज़ों के नाम भी नहीं मालूम। तब बुढ़िया की बेटी राजा से कुछ नहीं बोली। दूसरे दिन राजा ने फिर पूछा कि रानी तुम्हें क्या खाने का मन करता है, लेकिन उसे चीज़ों के नाम ही नहीं मालूम थी तो वह राजा से क्या कहती। तो बुढ़िया की बेटी राजा से कुछ नहीं बोली। वह सिर्फ इतना बोली कि मुझे कुछ खाने की इच्छा नहीं है। थोड़ी देर के बाद राजा शिकार खेलने चला गया। बुढ़िया की बेटी उदास होकर बैठ गई कि तभी वहां सूर्य भगवान प्रकट हो गए और बोले कि बहन तू उदास क्यों है? तब वह लड़की बोली कि एक दिन मेरी माँ ने रोटी का ध्यान रखने के लिए कहा था, तब मैंने एक साधु को रोटी का टुकड़ा तोड़कर दे दिया तो उस रात मेरी माँ मर गई। अगर मैं रोटी का टुकड़ा उस साधु को नहीं देती तो मेरी माँ नहीं मरती। मुझे बार बार यही दुख सताता है। तब सूर्य भगवान बोले कि बहन वह साधु कोई और नहीं मैं ही था। मैं तो तेरी माँ की परीक्षा लेने आया था। तुम्हारी माँ तुम्हारी वजह से नहीं मरी, उसकी मृत्यु का समय निकट आ गया था, इसीलिए उसकी मृत्यु हुई थी। बहन आज से मैं तेरा भाई हूँ, तू मेरी मुंह बोली बहन है, तू मांग तुझे क्या चाहिए। तब वह लड़की बोली कि मुझे घुघरी खाने का मन है। तभी वहां घुघरी आ गई।
घुघरी देने के बाद सूर्य भगवान अंतर्ध्यान हो गए। थोड़ी देर में राजा भी शिकार खेल कर आ गए। राजा ने आते ही रानी से पूछा कि तुम क्या खा रही हो? रानी उसे छिपाने की कोशिश करने लगी, लेकिन वह छुपा नहीं पाई। जैसे ही राजा ने कटोरी में देखा तो घुघरी सोने की हो गई। राजा ने कहा कि यह सोने की घुघरी यहाँ कैसे आई? तो रानी ने कहा कि मेरे भाई भौजाई ने भेजी है। राजा ने कहा कि तेरे भाई भौजाई तो बहुत पैसे वाले लगते हैं, जो तुझे सोने की घुघरी देकर के गए। इस तरह समय बीतने लगा। नवे महीने में रानी को सुंदर पुत्र पैदा हुआ। जब लड़का दस साल का हुआ तो एक दिन राजा ने अपने बेटे से कहा कि बेटा, तुम्हारे मामा मामी बहुत पैसे वाले हैं, लेकिन तुम्हारी माँ कभी वहाँ नहीं जाती। तब एक दिन राजा और राजा के लड़के ने जिद करी कि हम भी मामा मामी से मिलने जाएंगे। उसी रात्रि को रानी सूर्य नारायण भगवान को याद करके सो गई। अर्धरात्रि में सूर्य नारायण भगवान रानी के स्वप्न में आए और उदासी का कारण पूछने लगे। तो बुढ़िया की बेटी सूर्य नारायण भगवान से बोली कि हे प्रभु, मेरा पति और मेरा लड़का आपसे मिलना चाहता है। हे भाई, अब मैं क्या करूं? तब सूर्य भगवान ने कहा कि तुम मेरे घर सवा प्रहर के लिए आ सकती हो। सवा प्रहर के बाद तुम्हें वहां से वापस आना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं किया तो तुम्हारी और मेरी इज्जत दोनों खतरे में पड़ जाएगी। तब वह बुढ़िया की बेटी सूर्य भगवान से बोली कि हे प्रभु, मैं कहाँ आऊं? तब सूर्य भगवान ने कहा कि जिस दिशा में मैं उगता हूँ, तुम सीधे सीधे उसी दिशा में वन में चली आना। जब तुम घने वन में आओगी तो तुम्हें मेरी नगरी दिखाई देगी। तब दूसरे दिन रानी राजा व पुत्र को लेकर अपने मायके रथ में बैठकर चल दी। चलते चलते बहुत देर हो गई। तब राजा बोले कि हे रानी, अभी और कितनी दूर चलना है कि तभी वन में उन्हें एक बहुत सुंदर नगरी दिखाई दी। हाथी, घोड़े, ऊंट, बहुत सुंदर सोने का चमकता सा महल दिखाई दिया। रानी ने कहा कि वही मेरे भाई भौजाई का घर है। सूर्य नारायण भगवान और उनकी पत्नी ने साधारण पुरुष और स्त्री का वेश बना रखा था। उन्होंने रानी और राजा और उनके पुत्र का खूब आदर सत्कार किया। खाने के लिए छप्पन तरह के व्यंजन परोसे गए। हंसी खुशी में सवा प्रहर कब बीत गया पता ही नहीं चला। तभी रानी ने जिद पकड़ ली और अपने पति से बोली कि हे स्वामी, अब हमें वापस हमारे घर चलना चाहिए। तो राजा ने रानी से कहा कि हे रानी, हम तो यहाँ दो तीन दिन और रुकेंगे, कौन सा ससुराल में हम रोज रोज आते हैं। लेकिन रानी को असलियत मालूम थी, तो वह जिद पकड़ ली और बोली कि नहीं महाराज, हमें आज ही जाना होगा। मेरी बाईं आंख फड़क रही है, हमारे राज्य में कुछ अनहोनी होने वाली है।
तब राजा कुछ नहीं बोल पाए। तब सूर्य भगवान ने उन्हें खूब धन दौलत, ऊंट, हाथी, घोड़े, रथ उपहार में दिए। जब वे आधे रास्ते में आ गए तभी राजा को याद आया कि उसके सोने की चटिया तो वहीं रह गई। राजा ने रानी से कहा कि हे रानी, मेरी सोने की चटिया तो तुम्हारे भाई के घर में ही रह गई है, चलो वापस चलकर सोने की चटिया लेकर आते हैं। रानी ने राजा से कहा कि हे स्वामी, मेरे भाई भौजाई ने हमें इतना धन उपहार में दिया है, हम दूसरी चटिया खरीद लेंगे। लेकिन राजा नहीं माने। तब रानी ने कहा कि हे महाराज, आपको जाना है तो आप अकेले जाइए, मैं रथ, सामान और पुत्र को लेकर महल में जा रही हूँ। तब राजा एक सिपाही को लेकर वापस उसी जगह गए, लेकिन अब वहाँ कुछ नहीं था। दूर तक खाली मैदान था, धूल ही धूल उड़ रही थी। तभी अचानक से बिजली चमकी। वहाँ एक पीपल के वृक्ष के ऊपर राजा की सोने की चटिया लटक रही थी। राजा ने झट से चटिया उठाई और वहां से वापस सीधे महल में आए और आते ही रानी से पूछने लगे कि हे रानी, तुम सच सच बताओ, तुम कौन हो? तुम कोई जादूगरनी हो या कोई टोने टोटके जानती हो? जहाँ थोड़ी देर पहले तुम्हारे भाई भौजाई का महल नुमा आलीशान मकान था, वहाँ अब जंगल ही जंगल है, दूर तक धूल उड़ रही है। रानी ने राजा को पूरी सच्चाई बताई कि तभी वहाँ सूर्य भगवान प्रकट हो गए। राजा ने सूर्य भगवान से अपनी गलती की माफी मांगी। सूर्य भगवान ने कहा कि हे राजन, अगर कोई रविवार का अलूना व्रत करता है और रोज मेरे नाम से एक रोटी निकालने का नियम लेता है तो उसे नियम को तोड़ना नहीं चाहिए और व्रत अलूना करना चाहिए। हे राजन, इसकी माँ मेरी परम भक्त थी, मरते समय तक उसने इस नियम को कायम रखा। उस नाते यह मेरी मुंह बोली बहन हुई और इसकी रक्षा करने का वचन मैंने इसे दिया था। ऐसा कहकर सूर्य भगवान अंतर्ध्यान हो गए। उसके बाद राजा भी सूर्य भगवान के परम भक्त हो गए और वे भी अलूने रविवार का व्रत करने लगे। हे सूर्य नारायण भगवान, जैसा सुख आपने बुढ़िया की बेटी को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। इस तरह आज हमने माघ मास में सुनी जाने वाली सभी वारों की कहानियाँ एक साथ सुनी। ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि आपको इन सभी कहानियों को सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त हो और आपकी सभी मनोकामनाएं ईश्वर पूरी करें और आपको सभी देवताओं का आशीर्वाद मिले और आपको माघ मास के स्नान का फल मिले। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।